चलो यार कॉमेडी हो जाए। वो ज़ीशान तारिक कियानी जी जब भी आते हैं लोग हंस हंस के लोट पोट हो जाते हैं। ज़ीशान तारिक कियानी जी।
जी जी अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम। सर सर आप सर पहले मुझे ये बताएँ सर पहले मुझे ये बताएँ आप।
यार
आपने पिछले अभी जब वो बात हो रही थी आपने मुझ पे इल्ज़ाम लगाया कि हारिस यार आपने तो वो वीडियो इतनी मकबूल हो गई आपने उतार दी।
हाँ।
फिर मैंने आपको सबूत दिखाया कि नहीं वो अभी भी चढ़ी हुई है। अब आप कैसा महसूस कर रहे हैं अपने आप को गलत पाके?
नहीं नहीं अब ज़ाहिर है मेरे हमारे मुल्क में नहीं है जब हमारे कंट्री में नहीं है वो देखी जा सकती। मेरे दोस्तों ने भी मुझे कहा कि यार वो हम देखना चाह रहे थे। तो जब मैंने उनको रेफरेंस दिया तो वो नहीं शो हो रहा था तो फिर उन्होंने भी मुझे कहा तो मैं तो खुद नहीं देख रहा था और वो बड़ी चर्चे में थी माशाल्लाह से उसकी बड़े अच्छे व्यूज़ आ रहे थे।
अच्छा ठीक है ठीक है। हाँ, हाँ। <laughs> अच्छे व्यूज़ मैंने आपको बताया वो इतने अच्छे व्यूज़ आ रहे थे पाकिस्तान की मेरी और वीडियोस इतनी पड़ी हुई है वो ब्लॉक नहीं हुई वो वाली पाकिस्तान की हुकूमत ने ब्लॉक कर दी कि यार ਐਡੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ। मैं आपको ये कह रहा हूँ मेरा सवाल आपसे ये है मेरा सवाल ये है कि देखें आपने वो देखा कि हाँ तो उन्होंने ਐਵੇਂ तो नहीं ना फिर करनी उन्होंने क्यों उतार दी?
ये तो आप कह रहे हैं ना।
और बड़ी पड़ी हुई बड़ी गुस्ताखी वाली वीडियोस पड़ी हुई वो उन्होंने उतार दी। अच्छा सुने मैं आपसे मेरा सवाल ये है मुझे आते और आते रहते मैं मैं नहीं पढ़ता तो बड़े ईमेल आती है मैं नहीं मैं नहीं पढ़ता।
तो आपको नोटिफिकेशन भी नहीं आया आपको नोटिफिकेशन भी नहीं आया।
मैं वो क्या कह रहा था आपको? मैं हाँ मैं ये कह रहा था जब देखें एक ये इसको कहते हैं अपनी ज़िंदगी के कुछ असूल बनाए। अब जैसे कई लोग कहते हैं ना कि भाई ये आसमान में एक रोशनी फिर रही थी। ये नहीं कहेंगे कि हमें नहीं पता ये क्या है। वो कहते हैं यूएफओ होगी। कोई हज़ारों लाखों नूरी साल से ना दूर से कोई एलियन स्पीशीज आई है वो हम पे ना सर्वेलेंस कर रही तो देयरफॉर वो यूएफओ होगी। यानी फौरन कंक्लूजन ड्रॉ कर लेते हैं एक नतीजा अखज कर लेते हैं। उस तरह जब आपने देखा कि वीडियो नहीं मिल रही आप कोई और नतीजा भी अखज कर सकते थे लेकिन आपने कहा नहीं ये हारिस शैतान जो है ना ये साजिश कर रहा है इसने उड़ा दी। ठीक है गलती हो सकती है हर एक से इसमें कोई नहीं है। लेकिन मैं आपको ये कह रहा हूँ कि इसीलिए जब भी कोई आप कोई ऐसी अनहोनी चीज़ देखें या जिसका आपके पास पक्का सबूत ना हो तो अपना नतीजा वो वाला अखज ना करें जिससे जो आपका दिल कह रहा है दिल की आवाज़ तो हाय दिल तो क्या क्या बातें कर जाता है तो दिल तो पागल है। <laughs> तो अच्छा चलें आज के मामले पे आए आज की आज की बात करें।
अच्छा। अच्छा मैंने ये पूछना था कि आप एथिस्ट हैं तो वो आप कम्युनिस्ट हैं या सेकुलर हैं?
अच्छा कम्युनिस्ट सेकुलर भी होते हैं कम्युनिस्ट भी होते हैं सेकुलर?
जी जी एथिस्ट जो होते हैं वो दो किस्म के होते हैं ना।
नहीं एथियस्ट चार किस्म के भी हो सकते हैं। एथीज्म जो होती है ना सर एथीज्म होती है एथीज्म का सिर्फ़ एक एक जुमले का एथीज्म है। उसके पीछे कोई बड़ी बड़ी किताबें नहीं है उसके पीछे कोई नजरियात नहीं है।
नहीं देखें ना देखें हाँ आप बात कर लें।
एथीज्म नहीं नहीं सर एक सेकंड सुन लेना। सर मेरे से पूछ रहे हैं ना मेरे से पूछ रहे हैं यार।
जी जी पूछें आप आप बात कर लें आप बात कर लें।
एथीज्म जो होती है वो सिर्फ़ एक, एक जुमले के ऊपर एथीज्म खड़ी है। वो ये है कि दुनिया के जो खुदा हमें बताए गए हैं इनका कोई सबूत नहीं है इसलिए हम इसको नहीं मानते।
सिर्फ। इसके बाद आप कम्युनिस्ट भी बन सकते हैं, इसके बाद आप अमेरिकी सरमायादाराना निज़ाम वाले फुल ऑन डेमोक्रेट एथियस्ट भी बन सकते हैं। आप आप ठहर जाओ ना, अब ये बताता हूं मैं आपको।
आप कौन से वाले हैं?
आप चाइना की तरह वाले जो कम्युनिस्ट तो नहीं रहे, सोशलिस्ट हैं, लेकिन वो अथॉरिटेरियन भी हैं, यानी उनको आप सेकुलर कह सकते हो कि हमने भाई मजहब को कुचल देना है, चाहे जो मर्जी हो, हमने उसको लोहे का हाथ इस्तेमाल करना है उसके ऊपर। आप उस तरह के भी हो सकते हैं एथियस्ट। आप स्टालिन माओ की तरह के भी हो सकते हैं एथियस्ट, आप जूलिया गिलार्ड जो ऑस्ट्रेलिया की प्राइम मिनिस्टर थी बेजरर सी, उसकी तरह के भी एथियस्ट हो सकते हैं। तो हम किस किस्म, मैं किस किस्म के एथियस्ट? हम हैं मगरबी जो सेकुलरिज्म, जो आजादाराना आजादी, इनफरादी आजादी के ऊपर जो बेस्ड ना, वो ह्यूमनिज्म से आता है, वो एथियज्म से नहीं आता। अब इसमें मैं एथियस्ट भी हूं। अब आप मुझसे पूछें आपके मुआशरे के क्या किन फिलोसफीज को आप अपनाते हैं, तो मैं आपको कहूंगा मैं लिबर्टेरियन फिलोसफी को मानता हूं कि इनफरादी इंसानी हकूक की बात करता हूं। यानी अगर एक बंदा भी मुल्क में खड़ा होकर ये कहता है कि मुझे हक होना चाहिए कि मैं नंगा फिरूं पूरी दुनिया में, यानी पूरे मुल्क में नंगा फिरूं, उसको ये कहने का हक होना चाहिए और हुकूमत को हर वो काम करना चाहिए कि किसी तरह उसको कुचल ना दे, उसको बंद ना कर दे कि पागल हो गया, उसको केटर करने की कोशिश करे। तो अब मगरबी मुल्कों में क्या होता है, जो न्यूडिस्ट होते हैं, जो नंगे फिरने वाले लोग होते हैं, जो नेचर लविंग, हम नेचर से प्यार करते हैं, उनकी तलवारें लटक रही होती है <laughs> तो उनके लिए उन्होंने खास बीचेस बनाए हुए, न्यूडिस्ट बीच होते हैं कि जाओ भाई न्यूड बीच में जाओ, वहां पे अय्याशी करो, लेकिन हम मुआशरे में इस तरह नहीं लेके फिरने से दे, दे सकते। ये वजह नहीं कि नंगे लोग गंदे होते हैं या ऐसे, उससे ये कि उससे हमें सेक्सुअलिटी जो होती है ना वो बच्चों में भी आ सकती है, क्योंकि बच्चे भी आपको देख सकते हैं। तो ये एक इंसानी मेयार है, इसके ऊपर बहस हो सकती है कि क्या वो सही है, कौन सा तरीका सही है, लेकिन इसको कहते हैं लिबर्टेरियन वैल्यूज। आप इनफरादी लिबर्टीज को, इनफरादी आजादी के ऊपर उसके उसके उसको आप महवर बनाते हैं कि हर इंसान की कीमत है। वो एक कह देते थे ना, अब जैसे एक मुर्तदों के बारे में कहा जाता है कि एक मुर्तद को मार दो क्योंकि वो फितना फैलाएगा। तो यहां पे कॉन्सेप्ट है कम्युनिटी का, मुआशरे का। लेकिन जो मगरबी निजाम, जो मॉडर्न जदीद मगरबी निजाम है, वो ये है कि हर इंसान इंडिविजुअल है। वो इसीलिए यही वजह है, वो ये नहीं कहते कि भाई इस ये तो मुआशरे में फितना फैला रहा है हुकूमत के ऊपर सू करके। वो हुकूमत के ऊपर भी एक बंदा United States versus Tom Smith, वो ये होगा, वो टॉम स्मिथ जो है पूरी अमेरिका की हुकूमत के खिलाफ लड़ रहा होगा उस अदालत में जो अमेरिका की हुकूमत ही चला रही होगी। तो एक बंदा, उसमें ये कॉन्सेप्ट नहीं है कि वो कम्युनिटी है भाई हम हमारा मुल्क नीचे चला जाए। अमेरिका में थोड़ी प्रॉब्लम्स है, मैं और मगरबी मुल्कों की बात कर रहा हूँ कि उनमें भाई ये तो हम हमारी कम्युनिटी खराब हो जाएगी। नहीं, एक इंसान की अहमियत है। इसमें ये आर्गुमेंट नहीं इस्तेमाल किया जा सकता कि भाई आपने ग्रेटर गुड आपने ज़्यादा बड़े अच्छे काम के लिए छोटे से लोगों की कुर्बानी दे दी। तो मज़हब अनफॉर्चुनेटली आपको ये देता है कभी फितना फैला रहा मार दो ऐसा। तो मैं वो वाला एथियस्ट हूँ।
ठीक है, तो वो मैंने आपको इतने एटीएस के जो अ, अंजाम की वीडियो भेजी थी Instagram में, वो तो आपने देख ही ली होगी।
नहीं, मैंने नहीं देखी।
वो आप उसका मुशाहिदा कीजिएगा, मेरी अमेरिका की आंटी हैं, उन्होंने भेजा है यूएस की। तो वो इतनी अच्छी वीडियो है कि वो इतनी इंस्पायरिंग वीडियो है कि मैंने सोचा कि ज़रूर आपको भेज देनी चाहिए, तो मैंने आपको उसमें जो एथियस्ट थे, जो बड़े-बड़े थे, जो स्कॉलर टाइप थे, एथिज़्म के स्कॉलर्स थे, उनका जो आखिरी वक़्त था, उन वो जो उनके अ, मतलब उनके आस-पास के लोग हैं, उनके कलमबंद बयान है कि वो क्या कर रहे उन क्या कहना था उनका आखिरी वक़्त में।
क्या है उसमें? क्या है उसमें? हाँ, अरे मोस्टली झूठ है। अरे मोस्टली झूठ है, मोस्टली झूठ है ये। ये मोस्टली झूठ है।
मोस्टली चलें कुछ तो है ना कुछ तो है ना, चलिए ये तो मानते हैं ना आप।
मैं नहीं, नहीं, ओ हो कुछ ओ नहीं, नहीं, कुछ मैं आपको अहमद दीदात का पता है?
जी।
पता है ना आपको अहमद दीदात का?
आगे आप बात करें ना उनके साथ क्या हुआ था?
हाँ, क्या हुआ था उनके साथ? उनके आखिरी 8 साल कैसे गुज़रे थे, 1-2 वीडियोज़ भी पड़ी हुई हैं। मैंने अपनी किताब में भी इसीलिए ये ज़िक्र किया था। जो आप कह रहे हैं ना जो लोग जब लोग मर रहे होते हैं ना, मर रहे होते हैं, मदर टेरेसा ने इतने लोगों को क्रिश्चियन किया जो मर रहे होते थे हिंदू कलकत्ता में। तो जब बंदा मर रहा होता है ना, तब तो कमज़ोर हिसाब के लोग हो जाते। अब मैं आपको एक और की मिसाल देता हूँ, ये बड़ा मशहूर है, बड़े लोगों के साथ ये झूठ मंसूब किया गया। क्रिस्टोफर हिचन्स जो सबसे बड़ा एथियस्ट अभी इस सदी का मरा है 2011 में, उसने भी ये कहा था कि मरते वक्त ना मैंने कैमरा लगा देना ताकि लोग अगर कभी मेरे पे इल्जाम लगाएँगे, और वो इतना डाडा आदमी था कि अभी तक उसके ऊपर किसी ने इस तरह का बड़ा इल्जाम नहीं लगाया, उसने कहा मेरा कैमरा लगा देना कि मैंने आखिरी जो मेरे लम्हात है ना वो, और उसका कोई मरने से कोई, कोई 4 या 5 दिन पहले उसका एक ऑस्ट्रेलियन जर्नलिस्ट ने इंटरव्यू किया था, उसने कहा था हाँ मुझे गुस्सा है कि मैं इतनी यंग उम्र में मर रहा हूँ, यानी वो मेरे ख्याल 60 साल का था या 60 से थोड़ा कम था। तो कहता मुझे गुस्सा है लेकिन ठीक है कोई बात नहीं, ऐसे ही होता है, इंसान मरते ही हैं। तो जब अगर कोई मर रहा हो, उस कैंसर में बड़ी बुरी तरीके से लिबड़ा हुआ, सारी उम्र एथियस्ट है, तो आखिरी वो तकलीफ में है, तो कुछ भी हो सकता है वो कह दे। आपको हजरत मोहम्मद का वाकया पता है जब वो फोत हो रहे थे तो क्या उन्होंने कहा था? वो बड़ा मशहूर वाकया है।
उन्होंने तो कहा था कि नमाज़ पढ़ते रहना और गुलामों के साथ अच्छा सलूक करना, अपने मातहतों के साथ।
नहीं, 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 ओ भाई बड़ी मशहूर, आपको हदीस का ही नहीं पता इसका, जो हजरत उमर ने, उन्होंने कहा कि मुझे कलम ला के दो, मैंने लिखवाना है कुछ। आप ये आपको नहीं पता इस वाकये का? तो आपके हजरत उमर ने ये नहीं, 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 नहीं।
अब ये तो आपने ये तो आपने तोड़-मोड़ के कहीं से निकाल के अपने दोस्तों, अपने हल्का अहबाब से लेके ये तो हमें ना कभी ना ये पढ़ाया गया है, ना टीच किया गया है और ना ही ये किताबों में है।
नो, नहीं, नहीं, ओए नहीं, नहीं। ओए ये मौलवी ओ भाई अच्छा भाई ना हाँ, आप अच्छा
मुस्तनद किताबों में नहीं है ये चीज़ें, आप जो है ना अपने।
ये हर मुस्त ये भाई ओ भाई सुन लो, ठहर जाओ, ये हर मुस्तनद किताब में है।
अच्छा अब ये जो रिवायत है कि हज़रत उमर रज़ी ने आखिरी वक्त में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कागज़ कलम नहीं दिया, इस ये बहुत बड़ा एक एतराज़ है शियों का।
रज़ी।
और पहले तो ये बताएँ ये रिवायत ठीक है?
रिवायत तो ठीक, बिल्कुल सही।
अब अब इसमें क्या करें अब?
हज़रत उमर रज़ी ने जो कहा कि हजूर को तकलीफ़ ज़्यादा यार कुरान काफ़ी है, अब उनकी नीयत पर भी हमला क्यों करें? उन्होंने कहा इतनी तकलीफ़ में हजूर शफ़क़त फरमा रहे हैं, दीन तो पूरा कर लिया, मुकम्मल हो गया, ऐसे उतर गई हैं, इसलिए क्या लिखवाने की ज़रूरत है? ये
अब हम हम क्या करें? हम कहाँ जाएँ?
हम कुछ नहीं कर सकते, भाई यही कहेंगे कि अल्लाह को जो मंजूर था हो गया, काम बुरा हुआ, ये कहना चाहिए, नहीं कहना चाहिए।
हम्म, और हज़रत उमर के खिलाफ।
अगर हम कहना कि हजूर गलत कह रहे थे लिखवाने का रजा, आप झूठे थे, उमर सच्चा था तो फैज दिए थे नबी पाक के खिलाफ नहीं कहेंगे आपका इरादा ठीक था, मगर बात हमारी बदकिस्मती क्या है कि जब रसूलुल्लाह लिखवाना चाहते थे कोई खिलाफत का फैसला हो जाता तो शोर उगल की वजह से रह गया, बाद में फिर क्या हो, वो तनाज़े अब तक खत्म ही नहीं हुए।
ये तो जी। हम्म। अच्छा इस बारे में कुछ पता है कि आप वसल्लम क्या हज़रत अली रज़ी?
अगर कोई मुझे लिंक भेज सकता है तो भेज दे। ये आपके सुन्नी आलमों के ऊपर, आलमों ने इस वाक्य को बयान किया हुआ है। तो आ, मैं इसरार आपके इसरार अहमद इसरार अहमद तो आपके फ़िक्र के थे ना सुन्नी, डॉक्टर इसरार अहमद, उन, उनका क्लिप भी पड़ा हुआ है इसके ऊपर। तो वो यही है ना, क्योंकि आप लोग अच्छी
डॉक्टर इसरार अहमद जो थे वो थोड़े लिबरल टाइप के मुसलमान थे और जमात इस्लामी से उनका ताल्लुक था, जमात इस्लामी के फाउंडर सारा।
वो कहाँ लिबरल थे? क्या लिबरल?
जी जी।
ओ यार एक सेकंड यार, तो झूठ तो नहीं ना वो बोल रहा होगा वो बंदा? लिबरल क्या, वो क्या कह रहा था, लड़कियाँ नचाओ इधर।
ओहो। <laughs> नहीं, झूठ नहीं बोल रहा होगा, ये तो आप कह रहे हैं ना कि चलो बस उसने बोल दिया तो वो झूठ नहीं बोल रहा। इस तरह तो मौदूदी साहब भी थे, वो अपनी मर्जी की तशरीह करके चले गए।
उसने नहीं बोला, ओए उसने नहीं बोला, ये ये सही बुखारी की असल हदीस है यार। ये कोई हदीस भेजो यार मुझे, हदीस का नंबर ढूंढ के भेजो मुझे।
हाँ, ये देखे ना, ये जो करने वाली बात है, या आप खुद उसको फाउंड करें या आपको कोई भेज दे।
ये क्या क्या करना क्या मैंने रट्टा मारा हुआ है? मैंने क्या हदीसों के नंबर रट्टे मारे में डॉक्टर जाकिर नाइक के?
बिल्कुल।
तो क्यों मार क्या? बिल्कुल आपने इतनी ओ यार एक सेकंड, ओ भाई एक सेकंड, ओ भाई एक सेकंड, एक सेकंड, मैं आपको ये बता रहा हूँ, ये एक मुस्तनद हदीस है।
मैंने आपको मैंने आपको ये थोड़ा कहा है। हम्म हम्म।
इसके ऊपर अभी जाके रिसर्च मार लेना, जिस तरह आपने पहले मारी थी रिसर्चें, सुन लो पहले भी। आपके हजरत उमर ने आगे से क्या कहा? हजरत उमर ने कहा कि नहीं, जो हमें कुरान आना था वो कुरान पूरा उतर चुका है, रसूल अल्लाह को रहने दो, ये बीमार है, उनका दिमाग नहीं काम कर रहा। ये बात जो है वो ठहर जा यार, और, और नहीं वो ठहर जा यार, म्यूट करना पड़ा था मुझे, ठहर जा ना इतनी छलांगे मार।
मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
हदीस of the pen and paper मशहूर है। आए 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 ठहरो ना जरा, अब तुम्हारा ईमान डगमगा, मैं एथियस्टों के ऊपर बात करता, ठहर जाओ। तो भाई ये तो सही बुखारी की हदीस है, बुखारी की हदीस भी नहीं माननी। अब अब खोलूं खोलूं हदीस, पहले मुझे बताओ।
देखें जी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे, वो अ, मतलब पढ़ लिख नहीं सकते थे, तो वो कैसे कोई कलम और दवात मंगवा के वो कुछ लिखो लिखते?
तो बुखारी, ओ यार तुम सही बुखारी को झुटला रहे हो।
जिन्होंने पूरी जिंदगी सिर्फ जो है वो बताया है कि इस तरह इस तरह है, और वो आखिरी वक्त में कलम और दवात मंगवाएँगे।
तो उन्होंने ये नहीं कहा, ओए उन्होंने ये नहीं कहा कि कलम द्वार लाओ तो मैं लिखना शुरू कर दूं, ये नहीं उन्होंने कहा, उनको बुलाएंगे तो कोई खतीब होते थे।
उनकी जितने भी अहादीस हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से मरवी हैं, वो कोई भी लिखी हुई नहीं है, वो उनके दिमाग से निकली थी सब।
वो सारी उन्होंने याद की हुई थी।
किनके? अबू हुरैरा अच्छा, अच्छा, अच्छा नहीं 1 सेकंड हाँ, ओहो!
जी। और आखिरी वक़्त में वो कहेंगे कलम लेकर आओ, किताब लेकर आओ। वो उम्मी थे उम्मी।
आप आप बुखारी को झुठला रहे हो? बताओ मुझे, बुखारी को
तो आपने आपने कौन-सा सबको दिखा दिया?
मैं न नहीं, नहीं, वो तो मैं मज़ा लूँगा ना तुम्हारा, कि जिस तरह हमेशा तुम्हारी एक और वीडियो भी बैन इससे पहले कि बैन हो जाए, मैं पहले अ, आपके ऊपर फतवा भी लगवाऊँगा ना। आप बताओ बुखारी को झुठला रहे हो आप?
अब शहीर सियालवी को आपने कह दिया कि मैंने उसके सारे अकाउंट बंद कर दिए हैं, पासपोर्ट पासपोर्ट बंद कर दिए ये आप करवा रहे हैं, आप में इतनी पावर।
ओ उसको छोड़ो, बुखारी का बताओ। ओए, वो नहीं क्या यार बुखारी को झुठला रहे हो? बात को इधर-उधर ना करो, बुखारी को झुठला रहे हो? पहले बता दो ना, मुँह से कह दो बुखारी भी झूठ है।
नहीं बुखारी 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 की एक हदीस भी ऐसी नहीं होगी कि जिसको आप कह दो कि वो ज़ईफ़ है।
अच्छा, तो अब अगर बुखारी में ये हदीस दिखा दी, तो फिर क्या करोगे? फिर मानोगे इस बात को?
तो बुखारी में वो हदीस है कि हज़रत उमर को बताया गया है कि आप लेकर आओ और उन्होंने ममानियत कर दी।
मैं खोले हाँ, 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 हाँ। फिर क्या करोगे? मज़ा भी तो लेना अब मौलाना साहब मज़ा कैसे मौल मौलवी हो यार तुम? तुमने इतनी मशहूर हदीस नहीं पढ़ी। अच्छा चलो बताओ ना आप अगर बुखारी में ये लिखा है, बुखा बुखारी का स्टैंडर्ड नहीं बदलना। बुखारी में अगर ये अब लिखा है, तो फिर आप बुखारी को झुटलाओगे या कहोगे कि हाँ, चलो हो गया होगा। मैंने आपको बताया ये आलिमों ने आपके अपने सुन्नी आलिमों ने इसके ऊपर बताया हुआ कि हाँ, ऐसा नहीं करना चाहिए था उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को। लेकिन आपने कभी सुना नहीं, आप मुझे बता रहे हो एथियस्टों के साथ क्या हुआ। आप मुझे बताओ पहले, मैं हिलने नहीं दूँगा। बुखारी को मानते हो और अगर ये बुखारी में ये हदीस है, अगर बुखारी में हदीस है फिर क्या करोगे?
मैं यही मैं देखे ना, मैं आपको एक बात बताता हूँ। उसकी तावील है ना।
अच्छा तावील, अच्छा ये किसी ने कान में आके बताया आप तावील? पहले मुझे ये बताओ आपके पास इल्म पहले आपके पास अच्छा, अभी तो आपको पता ही नहीं था कि ये हुआ भी है।
नहीं, नहीं, तावील तावील आपको मैं बता देता हूँ ना। तावील भी तो सुने।
अभी ये हुआ भी नहीं आपको तो पहले ये भी नहीं पता था, तावील बना दिया आपने।
देखें हर हर बात की कोई ना कोई तावील होती है।
आप तो झुठला रहे थे इस वाक़ये को।
अगर अगर कोई एतराज़ हो, हर एतराज़ की तावील होती है। इस्लाम के अंदर इस्लाम बहुत खुला खुला दिल दिल का मज़हब है।
अभी तो अभी तो ओ हाँ, हाँ, क सर तन से उतार दो। पहले मुझे ये बताओ अभी तो आप 5 मिनट पहले तक मान ही नहीं रहे थे कि ये हदीस है। पहले मैं
मैंने कहा ये हमें पढ़ाई नहीं गई, ये ये हदीस ना हमें कभी सुनाई गई है, ना पढ़ाई गई है।
आपने पढ़ा नहीं है। ओहो! आपको नहीं आपने इसका अ, मुतालिया नहीं है ना आपका इसका मतलब।
हाँ, ये मैं कह रहा हूँ।
आप हमसे पंगे लेते हैं आके, हमें स इस्लाम सिखाते हैं। ये तो हम बता रहे हैं, आप लोगों ने तो पढ़ा ही नहीं इस्लाम। मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ मैंने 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 तो कर दी यहाँ पे इतनी प्यारी सु सुन्नत वाली आपकी दाढ़ी है माशाअल्लाह जैसे मर्दाना तो ताकत बढ़ती है आपने ये तो मैं आपसे इसीलिए तो पूछ रहा हूँ मेरे भाई।
मैंने तो आज तक आपको कहा ही नहीं कि मैं इस्लाम पे बात करूँगा या इस्लाम सिखाऊँगा। देखे ना ये तो हक है इसलिए तो। ये देखे ना शबाहत मर्दाना शबाहत मर्दाना शबाहत भी तो बढ़ती है।
हाँ, हाँ। पहले इधर-उधर नहीं मुझे ये बताओ बुखारी में अगर ये हदीस लिखी हुई है तो क्या ये क्या अंजाम हुआ फिर हज़रत मोहम्मद का? कि उनको रहमतुल आलमीन, सरकार दो आलम, उनको आखिरी उनकी ख्वाहिश नहीं पूरी करने दी उनके करीबी बंदों ने। पहले इसको मानोगे, इस हदीस को मानते हो कि नहीं मानते? बुखारी की हदीस गलत नहीं पहले ये बताओ।
देखिए ना, मैं आपको एक बात बताता हूँ, तावील तावील देखिए ना इसमें तावील ये की जा सकती है कि वो मौका ऐसा था कि उस मौके पर सबको उनका ही ख्याल था ना कि कोई समझ नहीं आई कि वो उन्होंने क्या बोला या क्या किया, लिहाजा फ़ौरन जो है वो आ, बात स, समझ ना आ सकी जिसकी वजह से ये हो रही है।
आ, अच्छा अब मैं आपको बताता हूँ ये तावीलें बनती कैसे हैं। अब अब जरा चुप करके सुनना। ये तावीलें इस तरह बनती हैं कि ये आपका इसको कहते हैं शिफ्टिंग द गोल पोस्ट यानी गोल का पोस्ट जो है ना वो बदलते रहो। जहाँ पे फंस जाओ गोल पोस्ट बदलते रहो। पहले आपको ये बात बड़ी मरूब लगी बड़ी अजीब लगी आपने मानने से इनकार कर दिया। फिर मैंने आपको चैलेंज किया आपको पुश किया आपको दबाया फंसाया मैंने आपको। मैंने कहा है यार ये क्या है? नहीं शहीर सियालवी को फंसा दिया मेरे ऊपर ये हो गया। आपने इधर उधर की कायम भाई मारने की कोशिश की पता नहीं कोई बंदा आपको आके लाके बता रहा ओए ओए तारीख फंस जाएगा ओए चुप कर जा। आपने थोड़ा सा टाइम बाय किया बड़े चलाक हो आप। इतने बेवकूफ़ नहीं जितने लगते हो कभी कभी बातें इतनी बेवकूफ़ अच्छा फिर अब आपने अब आपको या तो बता दिया या आपको इस बात का एहसास हो गया कि मैं तो फंस जाऊँगा ये क्या है कि बुखारी भी मान गया वो भी अब बुखारी में निकला तो मैं क्या करूँगा मैंने तो कभी सुना ही नहीं। तो अब आपने चूँकि सुन लिया है तो अब आपने ये नहीं कहा कि हाँ यार ये तो गलत हो आपने कहा उसकी कोई तावील होगी। जब आपको ये इस चीज़ का नहीं पता था कि ये काम नहीं है तब आपने मानने से इनकार कर दिया। तो इसलिए हम कहते हैं कि जब जिस किसी का दिमाग बंद हो ना तो वो उसके सामने कुछ भी कर दो। जब उसने पहले नतीजा, अब आ जाते हैं मेन टॉपिक पे। ठहरो, पहले मैं आपको स्क्रीन शेयर भी कर दूँ ताकि आपकी तजस्सुस जो है, खैर आपको किसी ने बता तो दिया है कि ये जो बात है ये सही, ये जो मैं बात कर रहा हूँ ये सही बात कर रहा हूँ। ये हदीस का नंबर है, ये Islamic question and answer website है, ये सही बुखारी की हदीस नंबर 6932 और सही मुस्लिम की हदीस सोलह सौ सैंतीस है। ये पूरी हदीस है। ये इब्न अब्बास से आई, अबू हुरैरा से भी नहीं आई हुई। अच्छा चलो, इब्न अब्बास कौन थे पता है? पता होगा खैर। अच्छा अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल के मेंबर बनिए, पेट्रन बनिए, या फिर आप मुझे बाय मी या कॉफ़ी में भी सपोर्ट कर सकते हैं।